Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में। आज की वीडियो निफ्टी स्पेशल होगी, डिटेल में बात करेंगे निफ्टी के लिए क्या मंडे का सेटअप होगा, मंडे को कैसी मार्केट देखने को मिल सकती है, क्या लेवल्स और ट्रेड्स होंगे, एंड इसके साथ साथ ब्रॉडर मार्केट की भी बात करेंगे कि वीकली क्या व्यू पॉइंट है। सब कुछ डिटेल में बात करने वाले हैं, बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाली है। लेकिन सबसे पहले चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है आपको, फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि डेली आप ऐसी वीडियो मिस ना करें। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। जैसे हमने कहा इस वीडियो में डिटेल निफ्टी का एनालिसिस होगा। निफ्टी एंड बैंक निफ्टी हम सेपरेट एनालिसिस करते हैं वीकेंड्स पे, तो इस वीडियो में डिटेल निफ्टी का एनालिसिस होने वाला है। अब ये है हमारा निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट। अब ओवरऑल इस पूरे वीक में क्या हुआ अगर आप देखेंगे, मार्केट ने एक रेंज में वर्क किया है। मार्केट ने एक रेंज में वर्क किया, काइंड ऑफ आप कह सकते हैं सेवनटीन फोर हंड्रेड से seventeen thousand seven hundred level, kind of इस 300 पॉइंट्स की रेंज में मार्केट ने वर्क किया है। एंड अगर आपने पहले से हमारा वीकेंड वाला एनालिसिस देखा था तो काइंड ऑफ यही लेवल्स हमने डिस्कस भी किए थे। अपसाइड ये जो seventeen seven hundred, seventeen seven twenty level है, ये काइंड ऑफ इस ट्रेंड लाइन से लेवल आ रहा है। ठीक है, मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ ताकि आप बेटर समझ पाएँ। ट्रेंड लाइन कहाँ से बनी है वो तो आपने देख लिया। अब देखिए यहाँ पे क्लियरली मार्केट बार बार, आज भी ऑलमोस्ट ट्रेंड लाइन से ही मार्केट में फॉल आया, कल भी ऑलमोस्ट ट्रेंड लाइन से ही मार्केट में फॉल आया था। और हमारी क्लियर कट डिस्कशन है मार्केट में कि मार्केट को अगर सच में बुलिश होना है, कंटिन्यूस बुलिश मूव देना है ना, अप ट्रेंड में आना है अब, तो इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देना पड़ेगा, मतलब इसके अबव क्लोजिंग चाहिए हमें। अभी भी मार्केट में सेवनटीन सेवन हंड्रेड एक मेजर रेजिस्टेंस है और लोअर साइड देखेंगे ये जो सेवनटीन फोर हंड्रेड का लेवल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है लोअर साइड। मैंने आपसे बार बार कहा है, पता नहीं आप लोगों ने से कितने लोगों ने वो काम किया है अभी तक कि निफ्टी के डेली टाइम फ्रेम चार्ट पे सुपर ट्रेंड मार्क करो तो आपको मार्केट का मेजर सपोर्ट समझ आएगा। ठीक है, अगर आपने किया है तो इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपने चेक किया और वो क्या लेवल आ रहा है एग्जैक्टली, वो भी बताएं। देखते हैं कितने लोग करते हैं, क्योंकि वीडियो देखना बहुत ईजी है और सिर्फ देखने से आपकी लर्निंग नहीं होती है, आपको चीज़ें प्रैक्टिस भी करनी होती है। तो ये ज़रूर कमेंट में बताएं, देखते हैं कितने लोग रियल में लर्निंग कर रहे हैं या सिर्फ आप टाइम पास के लिए वीडियो देख रहे हैं। एनालिसिस आपने नोट डाउन कर लिया, दस वीडियो स्क्रॉल कर रहे थे उसमें से ये वीडियो भी आपने सिर्फ स्क्रॉल कर लिया। ठीक है, लोअर साइड सेवनटीन फोर हंड्रेड एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। काइंड ऑफ इस वीक की जो पूरी रेंज रही है ना, वही इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है। अभी देखो मार्केट में क्या हो रहा है, पहले डिप आया, फिर लोअर लेवल से बाउंस आया, फिर डिप देखने को मिला। तो मार्केट कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड तो मूव कर नहीं रही, काइंड ऑफ एक रेंज में वर्क करी है एंड काइंड ऑफ इसे कंगारू मार्केट कहते हैं, जब मार्केट बोथ साइड मूव्स दे रही है, हमें एक क्लियर डायरेक्शन नहीं है। तो जब तक किसी भी साइड हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं मिल जाता है ना मार्केट में, अब तब तक कोई मेजर डायरेक्शनल मूव नहीं आएगा और आपको पोजिशनल ट्रेड्स तब तक अवॉइड करनी चाहिए। ऑप्शन सेलिंग बहुत ईजिली कर सकते हैं, ऑप्शन बाइंग पोजिशनली आपको सिर्फ तभी करनी चाहिए 17,700 के अबव क्लोजिंग मिले तो आपको कॉल्स में एंट्री करनी चाहिए पोजिशनली, और 17,400 के बिलो क्लोजिंग मिले तो पोजिशनली आपको पुट्स में एंट्री करनी चाहिए, फिर हमें फॉल देखने को मिलेगा। ब्रेकआउट अगर मिलता है तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल होगा 18,000। लास्ट टाइम भी ऑलमोस्ट इसी टारगेट तक आए थे, आपको याद होगा 17992 का हमने हाई लगाया था जब इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया था, हमने रैली की बात की थी, कॉल्स की बात की थी और एक अच्छा अप मूव कैच किया था मोर देन 250 पॉइंट्स का। तो अभी भी सेम व्यू पॉइंट है, अगर 17700 का ब्रेकआउट मिलता है, इसके अबव क्लोजिंग मिलती है, मार्केट बुलिश हो जाएगी 18,000 टारगेट के लिए। और अगर 17400 का ब्रेकडाउन मिला, इसके बिलो क्लोजिंग मिली वीक में कभी भी, तो नेक्स्ट टारगेट 17,200 एंड 17,000 लेवल। तो होप आपको ब्रॉडर व्यू पॉइंट और ब्रॉडर पिक्चर समझ आ रही होगी। ये मेजर लेवल्स हैं दो, और यही मार्केट की पोजिशनली डायरेक्शन डिसाइड करने वाले हैं। वीकली व्यू पॉइंट क्लियर है। अब इंट्राडे की बात करते हैं कि इंट्राडे कैसे ट्रेड्स करें। इतने बड़े लेवल्स पे इंट्राडे ट्रेड्स नहीं हो सकते, तो मंडे को एग्जैक्टली क्या करें, मंडे के लिए क्या लेवल्स होंगे और मंडे को कैसे ट्रेड्स बनाने हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। अब यहाँ देखिए आज हुआ क्या, गैप अप ओपनिंग हुई, बहुत अच्छी गैप अप ओपनिंग। और कल की अगर आपने वीडियो ध्यान से देखी हो, हमने आपको सिंपली क्या कहा था कि आज मार्केट 17,500 से 17,700 इस रेंज में वर्क करेगी। किसी भी साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देना मुश्किल है। लेवल्स भी यही बता रहे थे बार बार मार्केट 17,500 को क्योंकि होल्ड करती है तो मेजर सपोर्ट है, और 17,700 के आसपास हमें सेल ऑफ देखने को मिलता है। इसके साथ साथ ऑप्शन चेन में भी हमें सेम चीज पता लग रही थी, 17,500 पे बहुत अच्छा सपोर्ट बिल्ड हो रहा था और 17,700 पे बहुत मेजर रेजिस्टेंस बिल्ड हो रही थी। तो किसी भी साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देना मार्केट के लिए मुश्किल है, क्लियरली ये पता लग रहा था। और वही रेंज में आज ऑलमोस्ट देखो वर्क हुआ, गैप अप ओपनिंग हुई, अच्छा अपमूव भी देखा, लेकिन ट्रेंड लाइन के आसपास, क्योंकि 17,700 के आसपास ट्रेंड लाइन की भी रेजिस्टेंस है, इसके साथ साथ ऑप्शन चेन की भी रेजिस्टेंस थी, तो गैप अप के पास बाउंस जरूर आया, लेकिन फिर मार्केट हायर लेवल्स पे फिर से होल्ड नहीं कर पाई, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी मेजर रेजिस्टेंस है। और वहाँ से फिर देखेंगे ना मॉर्निंग के अपमूव के बाद मार्केट क्लियरली डाउन ट्रेंड में थी, मार्केट में हमने लोअर हाइज बनते हुए देखे, आप देखेंगे ना तो मार्केट में क्लियरली लोअर हाइज बन रहे थे, मार्केट काइंड ऑफ एक डाउन ट्रेंड में ही वर्क कर रही थी। तो ये आज की ओवरऑल इंट्राडे मार्केट थी, लेकिन डिप आप देखो ना हमने 17,500 को ब्रेक किया, ठीक है, ऑलमोस्ट 15 पॉइंट्स का गैप यहाँ पे था, और ना ही हमने 17,700 को ब्रेक किया, ऑलमोस्ट 15 पॉइंट्स का गैप यहाँ भी था, ऑलमोस्ट इसी गैप और इसी रेंज में मार्केट ने वर्क किया। तो ये थी हमारी आज की इंट्राडे मार्केट, जहां डिप जरूर आया है लेकिन अभी भी कोई मेजर लेवल तो ब्रेक हुआ नहीं है, ना रेंज ब्रेक हुई है, ठीक है। तो अब इस मार्केट से हमें क्या पता लग रहा है, एक ट्रेंड लाइन भी मैंने आपके लिए यहाँ मार्क की हुई है जो हमें मार्केट में डायरेक्शन देगी, जिसके अकॉर्डिंग हम मंडे ट्रेड्स बना पाएंगे, ठीक है। वो डिस्कस कर लेते हैं एग्जैक्टली क्या सेटअप है मंडे के लिए निफ्टी में।
कंटिन्यूस इंट्राडे देखो काफ़ी अच्छा फॉल आया, लेकिन क्या इस फॉल में आपको बेरिश हो जाना चाहिए? नहीं, इस फॉल में भी आपको बेरिश नहीं होना है, क्योंकि मेजर फॉल जो इंट्राडे, देखो पोजिशनल हमने सेपरेट डिस्कस किया, उसे मिक्स नहीं करना है, पहले ही बता रहा हूँ। इंट्राडे मेजर फॉल जो है ना वो इस ट्रेंड लाइन के लोअर साइड ब्रेक डाउन पे देखने को मिलेगा। अब क्या लेवल है ट्रेंड लाइन का, कैसे बनी है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि हम चीज़ यहाँ बहुत ही ट्रांसपेरेंटली सब कुछ डिस्कस करते हैं। अब ये देखिए ट्रेंड लाइन आपको दिख रही है, कौन से पॉइंट्स को हमने कनेक्ट किया। ये पहली बार जब लो लगा था, देखो अपर लेवल से काफ़ी शार्प डिप आया था, ठीक है, ऑलमोस्ट 170 180 पॉइंट्स का डिप आया था। ट्रेंड लाइन पे पहली बार मार्केट ने सपोर्ट लिया, फिर एक कंटिन्यूस अप मूव देखने को मिला। कल आपको याद होगा सेकेंड हाफ में मेजर सेल ऑफ आया था, फिर से ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स का डिप आया था, फिर मार्केट ने यही सपोर्ट लिया था। आज भी देखो अपर लेवल से क्लियर कट सेल ऑफ आया, लेकिन फिर मार्केट ने डे एंड में इसी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया। तो ये trend line continuous as a support का वर्क कर रही है, ठीक है। क्लियरली दिख गया कहाँ से ट्रेंड लाइन बनी है, इसलिए दिखा रहे ताकि आप भी अपने चार्ट पे मार्क कर ले। अब इसका यूज़ क्या होगा मंडे को, वो डायरेक्टली डिस्कस कर लेते हैं। चलिए मैं जूम कर देता हूँ दोबारा, ट्रेंड लाइन कहाँ से बनी है क्लियरली मैंने आपको दिखा दिया है। अब देखो मंडे अगर इस ट्रेंड लाइन को हम ब्रेक करेंगे ना तो फिर मार्केट वीक होगी, क्योंकि फिर सपोर्ट ब्रेक हो जाएगा। तो इसका लेवल अभी करंटली देखेंगे ऑलमोस्ट आ रहा है 17,520। तो मंडे को अगर ओपनिंग में हम 17,520 को ब्रेक कर देते हैं तो आपको पुट्स में एंट्री करनी है, ठीक है। टारगेट क्या होगा? टारगेट होगा 17,410 से 430 का जोन, जो हमारा नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है। यहाँ पे एक 17,500 लेवल भी है, लेकिन इस बार ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी तो ये लेवल भी ब्रेक होता हुआ दिखेगा, और फिर ये हमारा नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है। यहाँ तक हमें मार्केट में फॉल देखने को मिलेगा इस जोन तक, 17,410 से 430 का एक जोन है हमारा यहाँ पे सपोर्ट का, वहाँ तक हमें फॉल देखने को मिलेगा। तो पहला ट्रेड क्लियर है मंडे के लिए। अब इसी जोन तक क्यों फॉल एक्सपेक्टेड है, एक बार डिस्कस कर लें। मैंने आपको पहले भी ये बताया हुआ है, फिर से बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ध्यान से देखो क्यों यहाँ तक फॉल एक्सपेक्टेड है। कि पहली बार जहां से ये ट्रेंड लाइन का पॉइंट है ना, वो ऑलमोस्ट 17,412 पे है, ठीक है। और ट्रेंड लाइन ट्रेडिंग की मैंने आपके लिए पहले भी एक वीडियो बनाई है, तब भी मैंने आपको समझाया था, जब कोई ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है ना, ठीक है, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलता है, तो मार्केट उस लेवल तक दोबारा टेस्ट करने जाती है जहां से ये ट्रेंड लाइन पहली बार बनी है, जहां से इस ट्रेंड लाइन का स्टार्टिंग पॉइंट है। इसीलिए हमारा टारगेट ये जोन है। ओवरऑल भी लेवल है, आप पहले से फॉलो कर रहे हैं तो आपको क्लियरली पता ही है हमारा पहले से लेवल है, लेकिन साथ साथ ट्रेंड लाइन भी यही लेवल बता रही है, इसीलिए हमारा लोअर साइड टारगेट ये है। एंड होप अगर आप नए हैं तो आपने एक नई चीज़ सीखी होगी कि एक ट्रेंड लाइन पे कैसे ट्रेड होता है। ट्रेंड लाइन अभी तक सपोर्ट का वर्क कर रही है, लेकिन जब ये सपोर्ट ब्रेक होगा, देखो ब्रेक कंफर्मेशन के साथ होना चाहिए, जब ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो हमारा टारगेट कैसे डिसाइड होता है, पहला टारगेट आपका ये होता है और फिर अल्टीमेट टारगेट आपका ये होता है जहां से ये ट्रेंड लाइन का स्टार्टिंग पॉइंट है, जहां से ये ट्रेंड लाइन स्टार्ट हुई है। पहले भी ये कॉन्सेप्ट बताया हुआ लेकिन लोग भूल जाते हैं टाइम के साथ, तो इसलिए मैंने आपको रिमाइंड करा दिया। इसलिए लोअर साइड ट्रेड आपको क्लियर है। अप साइड, लोअर साइड तो बहुत क्लियर है, अप साइड क्या करें? देखो अप साइड हमारी बार बार यही डिस्कशन रही है। इंट्राडे पोजिशनली अलग लेवल है, इंट्राडे 17600 एक रेजिस्टेंस लेवल है, इसके ब्रेकआउट पे आपको कॉल में एंट्री करनी है, टारगेट 17650 और 17,730 लेवल। ये हमारे अपसाइड लेवल्स और टारगेट्स होने वाले। दो ट्रेड हमने डिस्कस किए, 17,520 के बिलो क्या करना है, क्या करना है चलो कमेंट्स में बता दो। और 17,600 के अबव तो हम कॉल्स में एंट्री करेंगे, मार्केट हमारे लिए बुलिश हो जाएगी। आज भी देखोगे 17,600 के आसपास काफ़ी टाइम स्पेंड हुआ है। यहाँ देखो काइंड ऑफ मार्केट सपोर्ट भी ले रही है, बाउंसेस भी आए, फिर यहाँ देखो काइंड ऑफ मार्केट सपोर्ट ले रही है, और जब ब्रेक हो गया तो मार्केट काइंड ऑफ यहाँ रेजिस्टेंस भी फेस कर रही है और ये डिप आया। तो 17,600 एक इंपॉर्टेंट लेवल है, मार्केट काफ़ी टाइम इस लेवल के आसपास स्पेंड कर रही है, तो इस लेवल का ब्रेकआउट मिलेगा तो कॉल में एंट्री करेंगे। अपसाइड लेवल्स हमारे सिंपली टारगेट होने वाले हैं। होप चार्ट्स पे सब कुछ क्लियर है, ट्रेंड लाइन भी क्लियर होगी, लेवल्स भी क्लियर होंगे, टारगेट्स भी क्लियर होंगे। अब ऑप्शन चेन भी देख लें कि क्या बता रही है, कि ऑप्शन चेन के डाटा से हमें क्या पता लग रहा है वो भी एक बार देख लेते हैं। क्या डाटा में कोई चेंज है जो पहले दिख रहा था, क्या उसमें कोई चेंज है? ऑलमोस्ट सिमिलर डाटा ही है। कल हमने क्या देखा था, 17,700 पे मैक्सिमम कॉल साइड OI है, आज भी सेम है। मैक्सिमम कॉल साइड OI 17,700 पे है, तो मेजर रेजिस्टेंस मार्केट की यहीं बन रही है। इस लेवल को ब्रेक करना मुश्किल है मार्केट में। क्लियरली कल भी ऑप्शन चेन डाटा ये बता रहा था, आज भी मार्केट इसके पास जरूर आई, लेकिन ऑप्शन चेन डाटा आज भी यही बता रहा है कि 17,700 ब्रेक करना ईजी नहीं होगा। इवन हमारा पोजिशनल लेवल भी है, ट्रेंड लाइन की भी जो पोजिशनल रेजिस्टेंस है वो यहीं पे है। तो अपसाइड रेजिस्टेंस बहुत क्लियर है 17,700। सपोर्ट की बात करें तो वो 17,500 के आसपास ही बिल्ड हो रहा है। पुट साइड मैक्सिमम OI हमारा 17,500 पे बन चुका है, ऑलमोस्ट 1 लाख का, 99,928 है, ऑलमोस्ट 1 लाख का OI 17,500 पे बन चुका है। कंपेयर करेंगे कॉल साइड से तो 40,000 है, तो गैप भी बहुत डिसेंट है, ऑलमोस्ट 60,000 का, एंड ओवरऑल पोजीशंस भी अच्छी बन रही है। तो मार्केट ना अभी कोई क्लियर डायरेक्शन देने के मूड में नहीं है। जैसे आज भी क्या क्लियर डायरेक्शन थी, गैप अप ओपनिंग हुई तो बुलिश मार्केट लग रही थी, लेकिन उसके बाद फॉल देखने को मिला। तो मार्केट इसी रेंज में टाइम स्पेंड कर सकती है। मंडे फिर से 17,500 से 17,700 ऑलमोस्ट सिमिलर डाटा ही है।
बाउंसेस आएंगे तो वो सेल होते हुए दिखेंगे, डिप आएगा तो वो बाय होता हुआ दिखेगा। कोई straight forward one sided directional move market में अभी एक्सपेक्टेड नहीं है। और लेवल्स भी देखेंगे तो इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट लेवल इतना ईजिली ब्रेक नहीं होते हैं। तो काइंड ऑफ यहाँ पे डुअल कंफर्मेशन मिल रही है सेम चीज़ों की कि यही एक रेंज है, इसी रेंज में आपको प्ले करना है और इंट्राडे ट्रेड्स बनाने। इस रेंज में पोजिशनली तो कुछ करना ही नहीं है कि कोई ट्रेड होल्ड करके जाओ, वो चीज़ तो करनी ही नहीं है। लेकिन इंट्राडे आप लेवल्स को यूज़ कर सकते हैं। क्या ट्रेड्स इंट्राडे बनेंगे वो हमने डिस्कस ऑलरेडी कर लिए है। तो होप आप चीज़ें सीख भी रहे होंगे एंड इन चीज़ों से आपको आपके ट्रेड्स में भी हेल्प मिल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।